वेल्गम टो पर चैनल हम बात करने वाले हैं राधिका जर्ट के वाद करा थक्सक्राइछ में हमारी में नियुक्ष किया है और काफी मेस्च आया है इसको ले कर क्योंकि पर पहले बिडियो आपको दिया हुआ है और मैंने बहुत क्लिर ली वहां पर कहा था इसके बाद कभी भी आपको एक सेलिंग देखने के मिल सकता है और एक मेजर करेक्शन आपको देखने के मिल सकता है मतलब ठीकता करेक्शन हो सकता है तो important resistance जो है वो करीब 160 से लेकर 200 की range में हो सकता है second point ये है अगर आप इसका overall chart देखोगे ये तो जैसा इसका momentum रहा है पहले तो क्योंकि sideways था complete sideways था फिर एक momentum आया फिर sideways गया और यहां से momentum श्टार्ट हुआ है तो 60 रूपीज से चलना है start हुआ है already 121.30 के label पर चल रहा है मतलब 100% का return दे चुका है तो अब आप इसमें ज्यादा प्लान नहीं कर सकते हो कि कहां पर target होगा है कितना जा सकता है लेकिन आप ये ज़रूर प्लान कर सकते हो कि अभी risk कितना है इसको buy कर निकले क्योंकि अग कोई problem नहीं है double के आसपास है half quantity निगालोगे और half quantity hold कर जाओगे तो आपका total capital जो है वो आगया वापस और जो profit है वो market में है तो जिससे कोई दिक्कत नहीं है अगर आप इसको किसी भी level तक hold कर जाए लेकिन जो लोग fresh buying करना चाहते है उनके लिए यह है कि अगर आप 150 130 140 के इतना correction होता है लेकिन अगर आप normal correction की बात करोगे तो 40-50% correction मतलब बहुत normal correction है अभी के time में आप railway stocks उठा लो defense stock उठा लो और बहुत सारे stocks है ठीक है और भी बहुत सारे stocks है मतलब पूरा overall market में अगर आप 1000 इस time में अगर search करोगे जाकर तो आपको करीब 40% से लेकर 60% stock ऐसे म में घूम रहे हैं correction में ठीक है 40% का correction जिन में अभी देखने के मिल रहा है तो 40-50% का correction बहुत normal है तो अगर चालीस-पचास परसेंट भी अगर यहां से correct करता है जो कि अगर आप already देखोगे तो 10-15% already correct कर चुका है जो सायद आपको नहीं देखेगा ठीक है तो अगर 40-50% का correction देता है आपको loss बहुत ज़्यादा दिखने वाला है और सायद वहां पर आप hold भी नहीं कर पाओगे अपनी positions को ठीक है क्योंकि आप mid term या long term के लिए तो जा नहीं रहे हैं आप जा रहे हैं सिर्फ short term के लिए right अगर आप अभी देखोगे तो कितना 18% down है मतलब top से अगर buying के लिए मत प्लान करेगा अभी के time में तो अगर किसी ने भी top के आसपास buy किया हुआ है तो 10 से 15% का loss तो बहुत आराम से चल रहा है same time में गर 120 के level पर आता है तो आपका जो loss है वो 20 से 25% तक भी हो सकता है मेरे according safe traders के लिए stock अभी नहीं है आने में अगर correction मिलता है तो 120 का level हो गया 100 का level हो गया यह अच्छे levels हो सकते हैं जहां पर हम reversal के time में buying plan कर सकते हैं फिलाल के लिए stock negative दिख रहा है तो गल्दी से भी hold कर करने का plan मत करिएगा यह सोच कर कि कितना ही गिर जाएगा आने के लिए return आ सकता है जहांसे इसने breakout डिया है इस चीज को याद रखेगा correction आप कभी भी plan मत करिए कि सिर्फ इतना correction होगा तो हम hold कर लेते हैं ठीक है यह चीज़े महुत अच्छे से याद रखिए फिलाल stock negative है safe traders के लिए buying के लिए labels नहीं है रिस्की टेडर अगर बाय करना चाहता है तो 160 से लेकर 170 का range cross होता है देन आप plan कर सकते हो जो रिस्क ले सकते हैं जो safe trading करते हैं दूर रही है आपके लिए stock नहीं है बाकि ऐसे किसी भी stock पर आपको analysis चाहिए stock का नाम comment कर सकते हो support resistance लिए आप हमे